हलो मेरा नाम डॉक्टर दिपर केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोन तथा वेसल मुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ सर्वोच्य नयाले ने कुछ दिन पहले एक एतियासिक फैसला दिया वह सम्मान के साथ में मौत का हक सम्मान के साथ में मौत का हक इच्छा मृत्य को सशर्त मान्यता दी सर्वोच्य नयाले ने तो इसा भी का है कि हर व्यक्ति को गरिमा के साथ में मरने का अधिकार है और सरवोच्य नयाले ने दिशानिरदेश दिये है कि कानुन बनने तक यह जो दिशानिरदेश वो प्रभावी रहेंगे इसमें ऐसा है कि कोई भी व्यक्ति जब वो जिवित है तो वह अपना बृत्वी पत्र लिख सकता है इच्छा बृत्वी पत्र लिख सकता है लिविंग विल लिख सकता है जिसमें वो लिख सकता ऐसा है कि मुझे कोई बीमारी ऐसी हुई कि जो बीमारी से मैं ठीक नहीं हो सकत मैं कुमा में हूँ जहां से मैं ठीक नहीं हो सकता या ऐसी एक स्थिती है कि अभी मरने वाला हूं मगर अभी मरनी रहा हूं तो उस समय जो सपोर्ट है वेंडिलेटर से या सपोर्ट सिस्टेम है जो भी कोई चालू है उसको जिवित रखने के लिए वो निकाली जाए तो ऐसी सपोर्ट सिस्टेम निकाली जाएगी और वेक्ति को मरने देंगी मगर ऐसी कोई चिठी उसने दिखी नहीं है तो फिर वो वेक्ति जो कोमा में है जहां से ठीक नहीं हो सकता या ऐसी स्थिती में है कि जहां से ठीक नहीं होने माला ऐसी विमारी है तो फिर उसके परीजन और तो आफ़े ट्रीटिंग डॉक्टर्स जो ठीक करना डॉक्टर्स है वो मिलके मेडिकल बोड को वो रेकमेंड कर सकते हैं और मेडिकल बोड इसका निरने ले सकता है कभी यक्ति की सपोर्ट सिस्टीम या वेंटिलेटर निकाले जाए और उसको मरने दिया जाए तो जब तक ये कानून बनता नहीं तब तक ये जो है ये निर्देश जो प्रभावी रहेंगे सर उच्छे नया लेंगे तो इसमें ये मगर थोड़ा सा प्राब्लेम इसमें ये आईसा सकता है कि जिसनको आत्मत्या करने की है वो ऐसा लिखे रखेंगे और बूलेंगे अभी हमको कोई बचाओ मत और हमको मरने दो तो इसमें रहासा प्राब्लेम उसमें आ सकता है ये जो इच्छां मृत्या है कि बई सम्मान के साथ में मरने देना इसमें दो प्रकार है एक एक्टिव यूचनेस या जिसमें उसको जहरिला इंजेक्शन देके उसको जो व्यक्तिय है उसको मार दिया जाता है जो ऐसी बिमारी है एक्टिव इसनेस हिया जो हमारे यह हमारे देश में गहीर कानूनी है और दूसरा है पैसिव इसनेस हिया पैसिव मतलब कि उसके जो support system है वो निकाल दो तो पहले ऐसा था कि भई नहीं एबॉर्शन जो है वो ठीक नहीं माना जाता आपने इसमें मगर अभी एबॉर्शन को भी मन्यता दी हुई है क्योंकि एदी मा की तब्वेत एदी खराब हो सकती है वो डिलिवरी होके तो फिर एबॉर्शन लिगलाइस कर दिया गया है कि मा की तब्वेत को मा की जीवित को एदी कोई प्राब्लेम होगा तो एबॉर्शन अला उड़े तो वैसे ही इसमें कुछ होगा कि जब तक मतलब उसमें लिखे रखा हुआ है और अभी मरना मतलब उसको प्राब्लेम नहीं है जो वेक्ति ऐसा लिखे रखता है उसको मरना प्राब्लेम नहीं है मगर उसको जीवित रहने का प्राब्लम है कि वो जीवित रहना उसके लिए बहुत तकलिब दे हो सकता है तो ऐसे वेक्ति को आराम से मरने दो गई तो ये जरूर एक अच्छा अच्छा कदम है क्योंकि 42 साल तक अरोना शानबाग केम होस्पिटल में एक नर्ष थी कि इसलिए उसको कुछ नहीं कर सके 2015 में उसकी डेथ होई जब मालूम था कि ये कुछ ठीक होने वाली है नहीं मगर उसको कुछ नहीं कर सके सपोर्ट सिस्टिम थी सब उसकी केर ले रहे थे और बैली साल तक वो जीवित रहे क्या फाइदा ऐसा मतलब कि वेजिटेटिव स्टेट में जीवित रहे के भी फाइदा नहीं है तो ऐसे इसमें जो है कर सकते हैं लोग और मेडिकल बोड़ ऐसा डिसीजन ले सकता है यह जो मेरा वीडियो जाद से आता लोगों तक फैला ताकि लोगों को इसका मतलब एड्यूकेशन हो जाए मेरी परिजित ऐसे तीन चार लोग ऐसे है कि अभी जो लोगों को मतलब ऐसा पैसिव यूथनेसिया किया तो अच्छा है मगर लोग भावना में आके नहीं करते वैसा नहीं नहीं ऐसा करेंगे लोगों को डर भी लगता है कि कानून हमको मालूम नहीं है कुछ एक्षिन लेंगी पुलीस तो पैसिव यूथनेसिया में यदि उनके परीजन और डॉक्टर ऐसा निरने लेते है तो उसको भी काईदे की मांगनाता है मिल जाएंगे सुप्रीम कोड के अनुसार तो वीडियो ज्यादा है लोगों को शेयर करो आपको अच्छा लाग और एडिक्शन फ्री एंडिया विसन मुक्त भारत उसमें भी आपका हाथ लग जाएंगा आपके वाट्सेप ग्रूप के ऊपर फेस्बूक ग्रूप के जरूर शेयर करो थेंक्यू भरी मच्छ